हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। जैसा कि यहां पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप वीक BREAKOUT और STRONG BREAKOUT को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर आप ये चीज़ आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो बहुत हद तक आप ट्रैप होने से या फिर नुकसान से बच सकते हैं, क्योंकि जहां पे आपको वीक BREAKOUT देखने को मिलेगा उसके बेसिस पे आपको बाई साइड या फिर सेल साइड की तरफ नहीं जाना। बाई साइड या सेल साइड की तरफ कब जाना, जब आपको STRONG BREAKOUT देखने को मिलेगा। BREAKOUT अगर आपको ऊपर साइड की तरफ देखने को मिलता है स्ट्रॉन्ग वाला तो आप बाई साइड की तरफ जाइए, और नीचे देखने को मिलता है तो आप सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। तो यही चीज़ आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल होता है कि कहाँ पे false breakout यानी वीक BREAKOUT देखने को मिला और कहाँ पे हमें STRONG BREAKOUT देखने को मिला। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और इसी चीज़ को आइडेंटिफाई करते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे हम इस तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहते हैं। और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपके पास वीडियो पहुँच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। चलिए चार्ट पे चल के इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। चार्ट पे आते हैं और ये अगर आप चार्ट देखें तो किसका चार्ट है, ये आपको निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट है। तो इसके बेसिस पे आप चाहो तो इंट्राडे ट्रेडिंग भी कर सकते हो, बीटीएसटी ट्रेडिंग भी कर सकते हो और शॉर्ट टर्म आप ऑप्शंस फ्यूचर में ट्रेडिंग भी कर सकते हो। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आपको ये सारा कुछ एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान में रखना होता है, वो पॉइंट यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना रहता है, सबसे पहले यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना होगा, उसी के बेसिस पे आप BREAKOUT को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो पहला पॉइंट आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना, और ट्रेंड लाइन कैसे ड्रॉ करना मैंने बहुत सारे वीडियो में ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है। अगर आपने वो सारा वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और मैं आपको इस वीडियो में भी थोड़ा बहुत ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना बताऊंगा ही। तो पहला पॉइंट आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना। दूसरा, यहाँ पे अगर आपका क्लोजिंग एबव ट्रेंड लाइन देता है, यहाँ पे ट्रेंड लाइन को हम शॉर्ट फॉर्म में टीएल लिख देते हैं, तो उसके बाद क्या होना चाहिए, इसके अगला कैंडल जो फॉर्म होता है वो क्या होना चाहिए, open equal to low form होना चाहिए। ठीक है। तीसरा पॉइंट है कि अगर ये क्लोजिंग आपका ट्रेंड लाइन के नीचे दे रहा है, यानी क्लोजिंग बिलो ट्रेंड लाइन, तो वहां पे क्या होना चाहिए, ओपन इक्वल टू हाई होना चाहिए, यानी जो नेक्स्ट कैंडल फॉर्म होना चाहिए वो ओपन इक्वल टू हाई होना चाहिए। यानी ये तीन क्राइटेरिया हम देखेंगे, ये तीन क्राइटेरिया सेटिस्फाई करेगा तो जो भी BREAKOUT होगा वो आपका STRONG BREAKOUT होगा, अदरवाइज जो भी BREAKOUT होगा वो हमारा वीक BREAKOUT होगा। तो इस तीन पॉइंट के बेसिस पे हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो BREAKOUT देखने को हमें मिल रहा है वो STRONG BREAKOUT है या फिर वीक BREAKOUT है। तीन तीनों पॉइंट को आप चाहो तो नोट भी कर सकते हो और इसी के बेसिस पे हम आगे इसको फिल्टर करेंगे। तो चलिए इसको मैं क्लियर कर देना चाहूँगा। अब देखिए, तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए प्राइस आपका यहाँ पे हाई बना है, इसके करीब यहाँ पे हाई बना है, इसके करीब यहाँ पे हाई बना है। अगर हम इन तीनों स्ट्रेट लाइन को ड्रॉ करते हुए एक लाइन ड्रॉ करें तो हमारा क्या बन जाएगा, ट्रेंड लाइन बन जाएगा। तो इसी तरीके से आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है जहाँ पे हाई या फिर लो को हम ज्वाइन करते हैं। अब देखिए इसके बाद ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, प्राइस इसके ऊपर निकला, यानी यहाँ से अब ये क्या बन गया, ये आपका सपोर्ट लाइन बन गया। फिर प्राइस ऊपर गया, फिर प्राइस आपका यहाँ पे टच किया और इसी बीच में क्या हुआ, एक हाई यहाँ पे बना, उससे नीचे हाई यहाँ पे बना, मतलब ये क्या कर रहा है, लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। तो जो भी लोअर हाई पैटर्न है इन सबको ज्वाइन करते हुए यहाँ पे भी हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं। इस तरह का हमारा एक और ट्रेंड लाइन हो गया। तो यहाँ पे हमारा दो ट्रेंड लाइन हो गया जो कि क्लियर कट आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इस ट्रेंड लाइन के बेसिस पे आसानी से आप ब्रेकआउट फाइंड कर सकते हैं और ब्रेकआउट रियल है या फिर वीक है या फिर फॉल्स है, वो सब हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, जो तीन पॉइंट मैंने आपको बताया था उसके बेसिस पर आइडेंटिफाई करना। सबसे पहले देखिए क्या चाहिए, कैंडल का क्लोजिंग हमें ये जो ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर चाहिए। तो देखिए ये स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल है, क्लोजिंग इसके ऊपर दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या बोला था कि हमें क्लोज कहाँ चाहिए, अगर क्लोज एबव ट्रेंड लाइन हो रहा है तो उसके नेक्स्ट कैंडल में हमें क्या देखना, नेक्स्ट कैंडल आपका ओपन इक्वल टू लो होना चाहिए और साथ ही साथ कैंडल का कलर क्या होना चाहिए, ग्रीन भी होना चाहिए। यानी अगर ऊपर क्लोजिंग दे रहा, अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दे रहा, that means तो बायर्स में स्ट्रेंथ है, बायर्स यहाँ पे एक्टिव दिख रहे हैं, बायर्स एक्टिव दिख रहे हैं, अगला कैंडल भी क्या होना चाहिए, ग्रीन होना चाहिए और open equal to low formation होना चाहिए। अगर ये तीन क्राइटेरिया सेटिस्फाई करता है तो हमारा एक्यूरेसी लेवल यहाँ पे लगभग आपका 80% के करीब हो जाएगा। यानी इसके बाद जो ब्रेकआउट आएगा वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट है, फिर false breakout आने के चांसेस कम हो जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्लोजिंग ऊपर दिया है, हम क्या देखेंगे कि अगला कैंडल में क्या होना चाहिए, ओपन इक्वल टू लो। अगला candle open equal to low जैसे ही फॉर्म किया है, यहाँ पे क्या करेंगे हम इस पार्टिकुलर लेवल पे एंट्री करेंगे बाई साइड की तरफ, ठीक है। और उसके बाद ऑब्वियसली बात है ओपन इक्वल टू लो है तो कैंडल कलर आपका ग्रीन होगा ही होगा। यहाँ पे ये भी हम चेक कर लेंगे। अगर open equal to low form किया उसके बाद भी कैंडल कलर अगर रेड हो जाता है तो हमें इंस्टेंट निकलना है एंट्री करने के बावजूद भी। आपको जैसे ही कैंडल क्लोज दे रेड कलर में उसी टाइम आप यहाँ से बाहर निकल जाए, क्योंकि जो क्राइटेरिया हमने सेट किया उसको फुलफिल नहीं कर रहा। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमने एंट्री किस पर्टिकुलर लेवल पे किया, इस लेवल पे किया, यानी यहाँ पे हमारा जो एंट्री बना 15,500 करीब बना। और यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, पहला टारगेट प्राइस हमारा ये होगा जो कि हमारा 15,600, यानी यहाँ पे 100 पॉइंट हमें लगभग आपका सेम डे मिलता हुआ दिखा। यानी ट्वेंटी थर्ड ऑफ डेट को इसने ब्रेकआउट दिया और सेम डे इसने लगभग आपका हाफ टाइम के बाद आपको 100 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से दे दिया। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने ब्रेकआउट आइडेंटिफाई किया और ये कौन सा ब्रेकआउट है, ये आपका स्ट्रांग वाला ब्रेकआउट है।
जिसके बेसिस पे हमें आसानी से सिर्फ कुछ घंटों में इंट्राडे में हमें कितना मिल गया, 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिल गया। और इंट्राडे में 100 पॉइंट प्रॉफिट बनाना बहुत मुश्किल होता है। इस बनाने के लिए बहुत सारे लोग नुकसान भी कर बैठते हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, 2 से 3 दिन वेट करना पड़ता है, तब जाके निफ्टी में 100 पॉइंट मिलता है। आप इंट्राडे में सिंपल स्ट्रेटजी यूज करके बना रहे हैं। उसके बाद देखिए प्राइस क्या आया, नीचे आया और नीचे इसको ब्रेक किया। अब हमें क्या चाहिए था, अगर नीचे साइड की तरफ आ रहा तो हमें चाहिए होता close below trend line. Closing below trend line नहीं दिया। अगर आप यहाँ पे जैसे ही इस लेवल को ब्रेक किया वैसे ही आप एंट्री लोगे तो क्या हो जाओगे, यहाँ पे आप ट्रैप में फंस जाओगे और ट्रैप में फंसने का मतलब है कि आपको यहाँ पे अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ेगा। तो इस तरीके से ये थोड़ा बहुत आपको ब्लफ करने का कोशिश किया गया, ट्रैप करने की कोशिश किया गया, जिसको आप आसानी से सिर्फ एक पॉइंट के जरिए यहाँ पे फिल्टर कर सकते हो और इसको आप बोल सकते हो कि जो ब्रेकआउट है वो क्या है, वो वीक ब्रेकआउट है। आप चाहो तो इसको ब्रेकआउट नहीं भी बोल सकते क्योंकि ब्रेकआउट के पहले क्राइटेरिया को ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो उसके बाद यहाँ पे हम और भी एग्जांपल लेते हैं, अगले एग्जांपल पे चलते हैं। ये आपका बैंक निफ्टी वाला। अब यहाँ पे भी हम चार्ट को थोड़ा सा एडजस्ट करना चाहेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है। यहाँ पे देखिए एक हाई आपका इस पर्टिकुलर लेवल बना, फिर ये हाई यहाँ पे बना, फिर हाई यहाँ पे बना, मतलब जैसे ये दो हाई बना, इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे हमने ड्रॉ कर दिया। फिर लो यहाँ पे बना और ये लो यहाँ बना, जैसे ही दो लो बना यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन दो लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन हम ड्रॉ करते हुए आगे बढ़ जाएंगे। क्लियर हो गया। दो ट्रेंड लाइन हमने कैसे ड्रॉ किया, सिर्फ लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन किया और हाईएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे हम ब्रेकआउट का इंतजार करेंगे। लेकिन उससे पहले बता देना चाहूँगा ये आपका बैंक निफ्टी का 5 मिनट वाला चार्ट है और 5 मिनट में जनरली हम लोग क्या करते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं। अब यहाँ पे देखिए सेम डे आपको ट्वेंटी थर्ड ऑफ डेट, जिस दिन निफ्टी में ब्रेकआउट देखने को मिला था, सेम डे बैंक निफ्टी में भी यहाँ पे हमें देखने को मिला है। और ब्रेकआउट किस तरफ दे रहा है, एबव ट्रेंड लाइन है, तो हमें क्या चाहिए होगा, सबसे पहले क्लोज एबव ट्रेंड लाइन चाहिए होगा, वो हमें यहाँ पे मिल गया, क्लोजिंग एबव ट्रेंड लाइन दिया। नेक्स्ट कैंडल क्या होना चाहिए, ओपन इक्वल टू लो का फॉर्मेशन करना चाहिए। अगला candle open equal to low formation किया, जैसे open equal to low formation किया हम इस पार्टिकुलर लेवल पे एंट्री करेंगे। अब एंट्री थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो भी सकता है तो वो हमारे लिए मैटर नहीं करेगा, लेकिन जैसे ओपन इक्वल टू लो होगा यहाँ पे हम एंट्री करेंगे। अब यहाँ पे जो हमारा एंट्री होगा लगभग आप ले सकते हैं कि 33,050 के आसपास कर रहे हैं एंट्री, यानी थोड़ा बहुत 5 10 20 पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है, वो आपको कंसीडर नहीं करना। उसके बाद हमारा पहला टारगेट क्या होगा, इस पार्टिकुलर लेवल पे हमारा पहला टारगेट प्राइस होगा, यानी 33,200, यानी डेढ़ सौ पॉइंट के करीब मेरा पहला टारगेट होगा। दूसरा टारगेट प्राइस की बात करें तो इस पार्टिकुलर लेवल पे हम अपना दूसरा टारगेट प्राइस रखेंगे, यानी तो इसके बाद अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रख सकते हैं। और इस पार्टिकुलर लेवल पे कैंडल का स्ट्रेंथ कमजोर हो रहा है तो यहाँ पे भी आप चाहो तो निकल सकते हो। तो इसलिए यहाँ पे आप आसानी से एटलीस्ट डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से बना सकते हैं, नहीं तो सौ पॉइंट का प्रॉफिट बनाने से आपको कोई नहीं रोक सकता, काफ़ी सेफ सिक्योर प्रॉफिट है। तो देखिए ये सारा प्रॉफिट हमें कहाँ पे मिल रहा है, इंट्राडे पे मिल रहा है और यहाँ पे आपको कुछ मिनटों में ही मिल रहा है, आपको आवर का वेट करना ही नहीं पड़ रहा है। लगभग आपका one two three four five six seven seven eight candle इन लगभग आपका 40 से 50 मिनट में ये आपको अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे रहा है, 100 पॉइंट से एबव का प्रॉफिट बना के दे रहा है। और बैंक निफ्टी में भी 100 पॉइंट से एबव का प्रॉफिट मिलना बहुत बड़ी बात होती है। उसके बाद देखिए प्राइस आपका यहाँ से नीचे साइड की तरफ गिरना स्टार्ट हुआ है। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, ये हमारा ट्रेंड लाइन था, पहले से ही ड्रॉ था, इसको ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग दिया, यानी यहाँ पे क्या हुआ, क्लोज बिलो ट्रेंड लाइन हुआ। अब यहाँ पे हम क्या देखेंगे, जब क्लोज बिलो ट्रेंड लाइन होता है तो कौन सा क्राइटेरिया को फुलफिल करना चाहिए, open equal to high criteria होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सेलर्स हावी होते हैं और जब ओपन इक्वल टू हाई बनाता है मतलब जैसे कैंडल अपने हाईएस्ट पॉइंट पे ओपन हुआ वहीं से सेलिंग स्टार्ट हो जाता है और उसके लोएस्ट पॉइंट तक सेलिंग दिखता है। ये दिखा रहा है कि यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और ये जो breakout होगा वो स्ट्रांग वाला breakout होगा। और साथ ही साथ कैंडल का कलर क्या होना चाहिए, अगला कैंडल का कलर आपका रेड होना चाहिए, ये दो क्राइटेरिया सेटिस्फाई होना चाहिए। अब देखिए अगला कैंडल आपका क्या बना दिया, ग्रीन कैंडल बना दिया, यानी ये क्राइटेरिया सेटिस्फाई नहीं किया। और ओपन इक्वल टू हाई है, बिल्कुल भी ओपन इक्वल टू हाई नहीं है, यानी ये जो breakout है ये आपका वीक breakout है जो कि ट्रैप करने की कोशिश करता है आपको। तो इस तरीके से आप वीक breakout को इस दो तीन पॉइंट के जरिए फिल्टर कर सकते हैं। और यहाँ पे जो भी लोग क्या किए होंगे, सेल साइड की तरफ गए होंगे, उनको क्या होगा, लॉस होने से उनको कोई नहीं बचा सकता। और इसको फिल्टर करने का तरीका बहुत कम लोग आपको बताएगा, जनरली इसको फिल्टर करने का तरीका नहीं बताएगा, लेकिन यहाँ पे हमने एक तरीका फाइंड किया जिसके बेसिस पे आप इस तरह के breakout को फाइंड कर सकते हो और ये कमजोर breakout है, इसको आप अवॉइड कर सकते हो। जनरली लोग क्या कहेंगे, यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस हिट करेगा ही करेगा, तो वहाँ पे आप दोबारा से एंट्री लेके प्रॉफिट बना सकते हो, लेकिन यहाँ पे लॉस से आपको कोई नहीं बचा सकता। लेकिन जो मैं आपको स्ट्रेटजी बता रहा हूँ, जो मैं आपको टेक्निक बता रहा हूँ, उसके बेसिस पे यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, लॉस से बच भी सकते हो। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको breakout देखने को मिला है। अब उसके बाद क्लोजिंग कहाँ पे दिया है, यहाँ पे दिया है, यानी सिंगल कैंडल ही आपको बहुत ज़्यादा अपसाइड निकल गया है।
अब क्या हुआ, हमारा जो स्टॉप लॉस होगा, ये जो कैंडल होता है इसका लोएस्ट पॉइंट पे स्टॉप लॉस होता है, तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में नहीं आएगा, तो यहाँ पे हम अप साइड की तरफ भी जो ब्रेकआउट देगा उसके बेसिस पे नहीं जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैंने यहाँ पे बताना मिस कर दिया कि आपको स्टॉप लॉस कहाँ पे रखना है। एंट्री तो आपको इस पार्टिकुलर लेवल पे करना है। स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस इससे प्रीवियस कैंडल का जो लोएस्ट पॉइंट है यहाँ पे आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं। उसके बाद जैसे ही प्राइस इससे ऊपर निकला और अगला कैंडल आपका इससे ऊपर निकला, जैसे इस पार्टिकुलर लेवल पे आया तो क्या करेंगे, स्टॉप लॉस को यहाँ से हटा के हम अपना यहाँ पे ले आएंगे, यानी बाइंग प्राइस के आसपास ले आएंगे। और अगर आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में करते हैं तो आपको निफ्टी में 50 पॉइंट से ऊपर अगर आपके फेवर मूव किया तो स्टॉप लॉस आपको बाइंग प्राइस से एटलीस्ट कितना ऊपर ले आना, 20 पॉइंट ऊपर ले आना। और बैंक निफ्टी की बात करें तो वहाँ पे लगभग 70 से 80 पॉइंट का मूव करें तो वहाँ पे भी आपको जो स्टॉप लॉस है वो बाइंग प्राइस से 30 से 40 पॉइंट ऊपर ले आना, यानी 50 पॉइंट निफ्टी और 70 से 80 पॉइंट बैंक निफ्टी अगर आपके फेवर में आ गया तो आपको वहाँ पे नुकसान नहीं होना चाहिए। इस तरीके से आप अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कंटिन्यू ऊपर साइड की तरफ लाते रहना है। तो ये स्ट्रेटजी इस्तेमाल करना और यहाँ पे स्टॉप लॉस प्रीवियस कैंडल का जो लोएस्ट पॉइंट है यहाँ पे रखना। और अगर यहाँ पे हमें नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट मिलता और यहाँ पे अगर हम सेल साइड की तरफ जाते हैं तो क्या करते हैं, यहाँ पे जो स्टॉप लॉस रहता है इस कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट हमारा एसएल के रूप में काम करता है। तो इस तरीके से आप स्टॉप लॉस फाइंड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना ही नहीं था। तो यहाँ पे हम और भी एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं, बस आपको कॉन्सेप्ट समझना है। अब यहाँ पे रिलायंस के आवरली चार्ट पे आते हैं, तो यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइम फ्रेम में बता रहा हूँ ताकि ये कॉन्सेप्ट आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाए। अब यहाँ पे भी हम क्या किए, देखिए इसको थोड़ा सा हम एडजस्ट कर लेते हैं। हाईएस्ट पॉइंट यहाँ बना और यहाँ बना, तो इन सबको ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे हमने ड्रॉ कर दिया। अब क्या काम कर रहा है, ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा और बार बार इस रेजिस्टेंस लेवल को हिट कर रहा है और जितनी बार हिट करेगा ये रेजिस्टेंस लेवल उतना कमजोर होता हुआ दिखेगा और यहाँ पे ब्रेकआउट अपसाइड की तरफ मिलता हुआ हमें दिख जाएगा। इसके चांसेस हमें पहले से ही दिख गए थे। उसके बाद देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट हमें मिला, यानी कैंडल क्लोजिंग इसके ऊपर दिया है, ठीक है। तो क्या हुआ, यहाँ पे क्लोज एबव ट्रेंड लाइन हुआ है। तो जैसे क्लोज एबव ट्रेंड लाइन होगा हम क्या देखेंगे, अगला कैंडल पे ओपन इक्वल टू लो होना चाहिए और उसके बाद कैंडल का कलर कैसा होना चाहिए, ग्रीन होना चाहिए। तो क्या अगला ओपन इक्वल टू लो बना है? बिल्कुल अगला कैंडल आपका ओपन इक्वल टू लो बना है और कैंडल कलर क्या है, ग्रीन है। That means यहाँ पे बायर्स हावी है और बायर्स यहाँ पे जबरदस्त अपना स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे एंट्री हो सकता है, एंट्री लेंगे और उससे प्रीवियस कैंडल का जो लोएस्ट पॉइंट है वो हमारा एसएल के रूप में काम करे। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका प्राइस रुका, मतलब यहाँ पे आपको भ्रम में डालने का कोशिश किया गया, आपको बता रहा है कि आपने जो ट्रेड लिया वो आपका गलत है, यहाँ पे आप निकल जाओ, आपको मौका दे रहे हैं। लेकिन आपने क्या किया, आपने सही तरीके से ट्रेड लिया, जो भी क्राइटेरिया हमने सेट किया था, जो भी टेक्निक हमने सेट किया था उसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो यहाँ पे हम बने रहेंगे। हमारा स्टॉप लॉस वेल डिफाइन है, स्टॉप लॉस हिट होता है तो होने दीजिए, लेकिन अगर सब कुछ सेटिस्फाई कर रहा है तो यहाँ पे हम बने रहेंगे। उसके बाद अल्टीमेटली प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला है।
और उसके बाद हमारा पहला टारगेट प्राइस क्या होगा, इस पार्टिकुलर लेवल की बात करें तो ये हमारा क्या बन जाएगा, यहाँ पे हमारा टी वन बन जाएगा। उसके बाद आप चाहो तो स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए कंटिन्यू ऊपर की तरफ जा सकते हो, या फिर प्रीवियस आप देख सकते हो जो भी स्विंग हाई होगा उसके बेसिस पे आप कर सकते हो काम। और जैसे ही प्राइस आपका इस पर्टिकुलर लेवल पे गया, जो भी आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे है उसको क्या करना, आपने यहाँ पे लिया, इससे ऊपर आपको इस कैंडल के लोएस्ट पॉइंट पे एसएल ले आना, यानी अब आपको एनी how किसी भी कंडीशन में नुकसान नहीं होना चाहिए। तो हमेशा आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करना है। और इसके ऊपर हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे कि डिफरेंट सिचुएशन में आप कैसे अलग-अलग टाइप के स्टॉप लॉस का इस्तेमाल कर सकते हो, और वो बहुत ज़रूरी है, और विदाउट स्टॉप लॉस कोई भी ट्रेड नहीं लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम और एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, और यहाँ पे हमारा एक और एग्जाम्पल है। अब देखिए क्या है, यहाँ पे एक आपका हाई बना, यहाँ पे हाई बना, इन सबको ज्वाइन करते हुए एक हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स आपको क्या देखने को मिलेगा, false breakout या वीक breakout देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो breakout क्या था, यहाँ पे जो breakout था वो आपका स्ट्रॉन्ग वाला breakout था। अब देखिए यहाँ पे भी थोड़ा बहुत निकला प्राइस इसके ऊपर, लेकिन क्लोजिंग इसके ऊपर नहीं दिया। हम उसी को देखेंगे जहाँ पे क्लोजिंग हमें ट्रेंड लाइन के ऊपर या फिर नीचे देखने को मिले। अब यहाँ पे देखिए इस पर्टिकुलर कैंडल पे क्या हुआ, क्लोजिंग हमें ऊपर देखने को मिला, यानी क्लोज एबव ट्रेंड लाइन देखने को मिला। दूसरा क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, ओपन इक्वल टू लो। तीसरा कैंडल का कलर ग्रीन होना चाहिए। तो अगला कैंडल का कलर क्या है, रेड है, और ओपन इक्वल टू लो भी फॉर्मेशन नहीं किया। That means to यहाँ पे बायर्स में स्ट्रेंथ नहीं है। breakout तो दे दिया, लेकिन breakout देने के बाद बायर्स ने साथ छोड़ दिया, बायर्स में स्ट्रेंथ की कमजोरी आ गई और यहाँ पे सेलर्स हावी हो गए। मतलब ये जो breakout है ये आपका false breakout है, ये आपका वीक breakout है, जहां पे बायर्स कमजोर है और इस breakout के बेसिस पे आपको बाई साइड की तरफ नहीं जाना है, इन सारे बायर्स के ऊपर भरोसा नहीं करना है। वही हुआ, उसके बाद प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया और उसके बाद प्राइस आपका वापस से ऊपर साइड की तरफ गया, ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है, जहां पे आप क्या हो जाएंगे, जहां पे आप ट्रैप में फंसेंगे और अल्टीमेटली इस पर्टिकुलर सिचुएशन में आपका क्या होगा, एसएल आपका हिट होता हुआ दिखेगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आप ट्रैप में बच सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि यहाँ पे आपका वीक breakout देखने को मिला, इस breakout पे हमें भरोसा नहीं करना। तो यहाँ पे हमने आपको डिफरेंट एग्जांपल के थ्रू बता दिया कि कैसे आप STRONG BREAKOUT और वीक breakout को फाइंड कर सकते हैं। सिर्फ आपको जो चार पॉइंट बताया वो चार पॉइंट ध्यान में रखना, जो टेक्निक्स बताया वो टेक्निक ध्यान रखना, और इसके बेसिस पे काफ़ी हद तक आप अपने लॉस को अवॉइड कर सकते हैं। और इसके बेसिस पे जो आप breakout मिलेगा स्ट्रॉन्ग वाला, उसका एक्यूरेसी एटी परसेंट करीब होगा, यानी अगर आप दस ट्रेड लेंगे तो आठ में प्रॉफिट मिलेगा, सिर्फ दो तीन में आपको नुकसान होता हुआ दिख जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको मार्केट में बने रहना पड़ेगा, आपको मार्केट में पूरा टाइम देना पड़ेगा, तभी आप इस तरह के breakout को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि स्ट्रांग वाला है या फिर वीक वाला है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि इस तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। और बेल आइकन दबाना ना भूलें। So that's.